वेल्कम बैक टू माई चैनल इसके लार मैं हूँ प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी इस क्लास में एक्सराइज 9.1 हम स्टार्ट कर रहे हैं तो यह जो एक्सराइज ही यह बहुत ही सिंपल एक्सराइज है जरूरी यह है कि इसका जो इंट्रोडक्शन वीडियो है अगर यह आपने देखा है तो इस एक्सराइज को आप खुद से बड़े आराम से बना लेंगे क्योंकि कुछ छोटे-छोटे concept है अगर वह क्लियर है तो यह एक्सराइज बहुत फटा-फट हो जाएगी कोई दिक्कत वाली बात निया ठीक है तो पिछले वीडियो की लिंक तो यह हमारी सारी कि सारी डिफरेंचिल एक्विशन इनकी order और डिग्री हमको बताना है तो order और डिग्री बताने के लिए order तो हम बता सकते हैं बड़े आराम से degree के लिए कुछ condition होती है वो हमको ध्यान देना होगा तो देखिए order कैसे बताते हैं जो highest order derivative होता है उससे हम बत सब्क्राइब क्या है मतलब क्या है डी 파लiation सब्सक् monday एक्स क्या होँ कि जो सब्सक्राइब करें तो डिग्री के लिए reminder तब होता है तब हमकोером का क्गियेक्षा कि अगर आपके पास जो भी डिफेरेंशिल एक्योईशन है वह होनी चाहिए पॉलिणोमियल एक्योईशन तो पॉलिणोमिल एक्योईशन के लिए कुछ कंडिशन सामय देखी थिपछली क्लास में तो उनी कंडिशन को आपको देखना है तो देखिए फोड़ा सा और सिंप्लिफाइए करके हमने लिख लिए ओर्डर्स हमको पता चल गया ठीक है यहां पर साइड में लिख देते हैं तो ओर्डर तो इसका हो गया अब डिगरी के लिए सबसे पहले जरूरी क्या है कि यह पॉलिणोमियल एक्वेशन होनी चाहिए और पिछली क्लास में हमने क्या समझा था कि यहां पर यह जो डेरिवेटिव है यह अपना फ्री है इसके साथ कुछ एड़ हो सकता अब एड़ क्या हो रहा है तो आप यहां प इसको आप ट्राय करेंगे तो यह पॉलिणोमियल एक्वेशन नहीं बनेगी क्यों क्यूंकि आप देख रहे हैं यहां पर भी आपका डेरिवेटिव है यहां पर भी डेरिवेटिव है अगर इसको आप फ्री करेंगे तो यह साइन इंवर्स के अंदर आ जाएगा मतलब यह पर पिछली क्लास में देख चुके हैं इसलिए इसकी डिगरी जो रहे हैं है ृँ थीक है डिगरी डिपाइड नहीं है अब सेकेंड पर आते हैं समझ में आइने बात ऴडशे को मैं d x की डिगरी 4 प्लस साइन d q y by d x q एक्वल तो जीरो है ठीक है तो अब हमने क्या देखा कि साइन के अंदर है यानि साइन थीटा की जगह पर आपका डेरिवेटिव हा रहा है और हमने क्या देखा था पॉलियोमेल में कि जो भी डेरिवेटिव है वो किसी के साथ एड हो सकता है सब्ट्रैक्ट हो सकता है इंफेक्ट अगर साइन x होता तब यह पॉलियोमेल एक्वेशन हो जाती बट यह क्यों नहीं क्योंकि साइन थीटा की जगह पर डेरिवेटिव हा रहा है तो अगर इसको आप फ्री करने की कुशिश करते हैं तो कैसे करेंगे आप यह जो है यह तो साइन इन्वर्स के फ़र्म में भी नहीं हो सान इनल वर्स साइन वर्स माइनस डी 4 वाय-वाय-दी इक्सक्ष ओगा में तो अगर यह यह आ जाता है तब भी यह पॉलिटिवयोमेल नहीं होगा कहने का मतलब यह है कि यह पॉलिवेशन नहीं है इसलिए डिग्री डिफा का मतलब dy by dx plus 5y equal to 0 तो देखिए बिल्कुल सिंपल सा है कुछ भी नहीं है आराम से इसको हम क्या सकते हैं polynomial equation है क्योंकि यह derivative है derivative के साथ एक term add है ठीक है तो यह polynomial equation है तो सीधा सीधा degree और order बता देते हैं तो इसका जो order रहेगा तो हाइस टोर्डर क्या है पस्टोडर derivative एक ही बार हुआ है तो और भी बन अब इस पर जो जो भी डिग्री लगी होती है वो इसकी डिग्री हो जाती है जो डिग्री भी बन होगा है ठीक है खातम थर्ड बाले पर आते हैं तो देखिए यहां पर क्या है ds सपों dt की पावर 4 तो डेरिवेटिव है ती के रिस्पेक्ट में यहां पर dependent variable s independent t equal to 3s 3s का multiplier हुआ है डेरिवेटिव में तो बिलकुल किसी भी variable का multiplier हो सकता है डेरिवेटिव में तो मतलब यह polynomial equation तो है ठीक है अब इसका order हो डिग्री देख लेते हैं और हम कैसे देखते है highest order तो यह एक बार डेरिवेटिव हुआ है यह दो बार डेरिवेटिव हुआ है तो मतलब हाइस्ट ओडर हो गया तो अब जहां से order जो रहेगा उस पर जो भी डिग्री रहेगी वही होगी आपकी डिग्री ठीक चलो पोर्त बाले पर आते हैं तो यहां पर भी फिर से भाई कंडिशन आ गई कॉस के अंदर है आपका डेरिवेटिव ठीक है फ्री करने के कोशिश करेंगे तो कॉस इंवर्स के अंदर आ जाएगा यह जैसा कि यहां पर हुआ था मतलब यह भी पॉल्लोमियल एक्विशन नहीं है तो ओर्डर उस बता जेते हैं डिग्री डिफाइन नहीं है तो ओर्ड वीडियो देखा है उसमें हमने कुछ एक्जांपल लिया थे स्पैसिफिक टाइप के उन एक्जांपल को कर अच्छे तरीके सा समाझ लिया ना तो इन कॉस्चिन को आप बड़े आराम से कर सकते हैं बिना किसी दिख़त के ठीक है तो एक्सराइज 9.1 के चार कॉस्चिन हमा यह नहीं होना चाहिए उससे कोई नंबर मल्टिporाइबल का मल्टिप्लाइए हो सब्सक्राइब कुए नंबर नग्साट भूसक्ता है को सकता है तो इनकी जो डिधरी रहनी चाहिए वह हमेशा फॉजट्यवटेव इंटीजऔर होना चाहिए तो जैसा कि मैंने आपको इंट्रोडक्शन वीडियो में बताया था कि कभी भी डिग्री और और एक पॉजिटिव इंटीजर रहेगा यानि एक कोई नंबर रहेगा नॉन नेगेटिव नंबर ठीक है तो चलिए देखते हैं तो सबसे पहले देख लेते हैं कि य अंदर डेरिवटिव नहीं है अगर यहां पे श्रीस दीवाइए डी आखसा आजाता तो दिक्कत वाली बात थी यहां पर नहीं है चलिए पॉलिग्री नहीं है तो ढता दें और इसी पर कुछ नहीं लगा हुआ है तो डिगरी क्या हो गई का अब एक अब कॉश्चन में 6 पर आते हैं तो ये हमारे स्पेशल टाइप कर नोटेशन के फ़र्म में दिया हुआ है तो नोटेशन हमने समझे दें इंटरोडाक्शन वीडियो में तो वाइट ट्रिपल डश का मतलब है कि युच नहीं लगा हुआ है तो आप देखें क्या ये पॉल्इमेल एक्वेशन नहीं है बिलकुल है किसी के अंदर डरिविटिव नहीं यह उरी वे सांद देड़िवेटिव में होई दिक्कत नहीं है अगर इनकी डिग्री की बात करें तो धिग्री भी देखना है अपने को तो यहां पर एक सबसे जब सब जब आपको चुके हूं कि बड़ी थास तो कोई मतलब नहीं वहीं इसकी डीगरी रही टिक चली सेविन्थ वाले पर आते हैं थे यह ड्य। क्या यह पॉलिनोमेल एक्वेशन इन डेरिवेटिव नहीं है बिलकुल है यह अपनी पॉलिनोमेल एक्वेशन इन डेरिवेटिव है अब आराम से आपि डेरिवेटिव बता दीजोिक तो यह फॉलिनोमेल और लिजैं बतादेजी कर अपना इसम। खताम ठीक है तो इसको नूट कर लिजे वीडियो को पॉस्ट करके तो next question question number 8 तो यहाँ पर देखो ऐसे भी आप देख सकते हैं यह अपना y है y के साथ add है first order derivative equal to में e की degree x है तो यह आपका polynomial equation and derivative है ठीक है तो इसका order क्या हो जाएगा वही 1 क्योंकि highest order derivative है y- first order derivative ठीक है एक ही बार हुआ है और इसी की degree देख लेंगे तो इस पर कोई degree नहीं है मतलब degree हो गई 1 ठीक है इस पर कुछ नहीं है मतलब 1 है ठीक है न तो बस ऐसे लिखना आपने को तो यह हो गया अब आते हैं question no.9 पर तो यहां पर देखें y double dash second order derivative यह first order derivative का square plus 2y equal to 0 यह आपका polynomial equation in derivative है ठीक है अब इसके बाद चाहें तो ऐसे लिख सकते हैं आप अगर आपको लिक्कत आ रही है तो ऐसे लिख सकते हैं आप ऐसे भी लिख सकते हैं ठीक है तो highest order derivative है second order derivative इसी का order देखते हैं आपन तो यहां से यह order हो गया आपका 2 और इस पर कुछ नहीं है मतलब degree कितनी है अब आते हैं question number 10 पे y double dash plus 2 divided dx plus sin y ठीक है तो यहां पर आप देखेंगे यह second order derivative है यह first order derivative के multiply में 2 है कोई दिक्कत नहीं इसके plus में है sin y ठीक है मतलब derivative किसी के अंदर नहीं है ठीक है कहने का मतलब यह है कि यह polynomial equation in derivative है तो बहीं काम बनके अपना highest order derivative कौन सा है d square by dx square इसका order है 2 तो यहां पर आपना order हो जाएगा 2 डिग्री देख लीजे तो उस पर कोई भी डिग्री नहीं लगी हुई है मतलब डिग्री क्या है ठीक है clear तो लीजे यहां पर हमको बोला गया था कि इसको नोट कर लिजी वीडियो को पॉस्ट करके अब हम देखेंगे नेक्स्ट कॉश्चन नमबर 11 अभी तक जो कॉश्चन किये बिलकुल वैसा ही है तो बस बात वही है इस कोश्चन का अंसर बिलकुल अराम से कर सकते हैं हमको सिर्फ इतना बोलाएगा कि इसकी अपने को दिगरी बतानी है अब दिगरी बताने के लिए अपना सबसे पहली शर्त ही होती है कि जो भी डिफेरेंचल एक्वेशन है वह क्या हो नहीं चाहिए आपकी पॉल्लियोमल एक्वेशन इंडरिवेटिव ठीक है तो यहां पर हमने देखा दिखा और डिएक्स स्वर सेकेंड चल जाएगा कोई दिक्तर न ही प्लस में साइन डिवाएवाड एक्स तो देखिए यहां पर साइन एक्स इंटु डिवाइवाड डिएक्स होता तो कोई दिक्कत नहीं ती लेकिन क्योंकि साइन के अंदर आगया डिक्त इसका मतलब है कि यह पॉलियोमियल एक्वेशन नहीं है तो मतलब डिगरी नोट डिफाइन हो जाएगी और जैसा कि इंट्रोडक्शन में देखा था कि अगर कोई नहीं है तो सबसे पहले आप यह देखिए क्या उसको हम बना सकते हैं तो यह नहीं बनेगी रीजन क्या है कि देखिए अगर यह उस तरफ जाता है यह तीन ट सरी के समझें तो इंट्रोड़क्शन देखा है तो यह आप आराम से देख सकते हैं अपने आप विजुलाइज कर सकते हैं हां यह चीज़ कैसे होगी ठीक है तो यह तीनों चीज़ें साइन इंवर्स के अंदर आ जाएंगी तो वहां पर भी वह पॉल्योमिल एक्विशन ड पूछा जाता तो तो हम लिख लेते हैं और प्रैक्टिस हो जाएगी इसका और टू रहेगा हाला कि यह और पूछा नहीं है सिर्फ हमसे पूछा था कि डिगरी बताईए तो डिगरी नॉट डिफाइन रहेगी तो इसको नोट कर लिजे अब हम करेंगे नेक्स कॉशन अप तो यहां पर आप से डिगरी पूछी भी जाती है तो यहां पर आपको सबसे पहले क्या देखना पड़ेगा कि क्या यह पूछी डेरिवेटिव है तो कैसे देखेंगे तो यहां पर आपने देखा second order derivative की multiply में 2x square है कोई दिकत नहीं multiply हो सकता है किसी भी variable से किसी भी number से फिर इस में से minus हो रहा है कुछ हो सकता है लेकिन क्या minus हो रहा है 3 into dy by dx मतलब dy by dx के multiply में 3 है बिलकुल हो सकता है plus y मतलब यह polynomial equation and derivative है मतलब यहां पर इसक इसका order हमने देखा order हमने कहां से देखा इस से देखा डी square y y dx square से इसका order है 2 ठीक है अब इसी पर जो भी degree है कुछ degree नहीं है मतलब क्या 1 है तो degree हो जाएगी बान ठीक है तो हालागी degree नहीं पूछी है बढ़ हमने कर लिया इसको तो यहां पर इसका आंसर हो जाएगा तो यह हो गया आपका question number 12 complete ठीक है इस question के साथ हमारी यह जो exercise है बहुत ही छोटी सी exercise थी और छोटी और simple तभी लगे कि जब इसका introduction आप देखेंगे सारे concept समझेंगे ठीक है चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए बाई एंद थांक यू